टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए वीडियो देखने के लिए चैनल को Subscribe करें। हेलो दोस्तों, welcome back to a new video. दोस्तों whatsapp का जो है एक नया फीचर आया है, जो फीचर काफ़ी अच्छा है और इस फीचर के बारे में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। इससे पहले दोस्तों अगर आप चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को दोस्तों Subscribe करें और बेल आइकन को हिट कर देना, तो इससे आपको जो है वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों whatsapp जो है हम सभी यूज़ करते हैं और हमें whatsapp में जो है प्राइवेसी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है। लेकिन कुछ महीने पहले दोस्तों whatsapp ने एक अपडेट निकाला था, लेकिन उससे जो है लोग बहुत नाराज़ थे, तो लोगों ने उस अपडेट को नहीं स्वीकारा। तो इसकी वजह से जो है दोस्तों whatsapp ने वो अपडेट नहीं किया whatsapp पे। तो अभी जो है दोस्तों एक whatsapp चल रहा है जो कि है जीबी whatsapp। अगर आप आपके नॉर्मल whatsapp से किसी को फ़ोटो भेजते हैं या गलती से किसी के whatsapp नंबर पे आपने फ़ोटो भेज दिया, चला गया, और अगर उस बंदे के पास जीबी whatsapp है तो आप आपने जो फ़ोटो भेजा था, फ़ोटो भेजने के बाद तुरंत अगर आप डिलीट कर देंगे तब भी वो फ़ोटो डिलीट नहीं होगा, उस बंदे के मोबाइल पे ही सेव हो जाता है। तो ऐसे में दोस्तों जो जीबी whatsapp है वो बिल्कुल ही सेफ नहीं है और whatsapp जो है इस चीज़ को लेके whatsapp को कुछ करना होगा प्राइवेसी के लिए। तो फ़िलहाल जो है दोस्तों अभी whatsapp का जो नया फीचर आया है उसके बारे में आपको बताते हैं कि क्या है नया फीचर। तो इसके लिए मैं आपको whatsapp में लेके चलता हूं और मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों सबसे पहले जो है आपको whatsapp में जाना होगा। whatsapp में जाने के बाद दोस्तों आपको ऊपर थ्री डॉट में जाना है, नीचे सेटिंग पे जाना है और यहाँ से दोस्तों आपको अकाउंट सेटिंग पे जाना है। ऊपर दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है प्राइवेसी, तो प्राइवेसी पे जाना है और नीचे आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों एक नया ऑप्शन आया है कि disappearing messages, default messages timer, start a new chat with disappearing message, set your timer. तो इसके अंदर जाते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे कुछ टाइम दिया गया है और ये कहा गया है कि अगर आप किसी के साथ चैट करते हैं और अगर आप चाहते हैं कि उसके साथ जो आप चैट कर रहे हैं वो चैट सेवन डेज़ के अंदर या ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर या नाइन्टी डेज़ के अंदर वो चैट ऑटोमेटिकली जो है डिसअपियर हो जाए, मतलब गायब हो जाए, तो आप जो है ये कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है दोस्तों टाइम दिया गया है ninety days, seven days, twenty four hours.
तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो सिलेक्ट करने के बाद आप उसके बाद जब भी अगर किसी से बात करेंगे तो 24 आवर्स के अंदर उसके साथ आपका जो चैट है वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा, कंटिन्यू डिलीट होते जाएगा। अगर ये ऑफ रहता है तो डिलीट नहीं होगा। और आपको अगर जब भी लगे कि नहीं मुझे अगर इस बंदे से या बंदी से बात करना है तो 24 आवर्स में सेट कर देता हूँ, उसके बाद जो है जो मैसेज है वो डिलीट हो जाएगा। तो ये दोस्तों है whatsapp का एक नया फीचर जो कि whatsapp की जो प्राइवेसी है दोस्तों उसको मेंटेन करता है। काफ़ी अच्छा ये फीचर है और आप इस फीचर को दोस्तों यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था whatsapp का नया फीचर। आप इस फीचर को यूज़ करें, जब भी आपको लगे कि प्राइवेसी मुझे रखना है तो आप इस फीचर को यूज़ कर सकते हैं। और इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, नीचे कमेंट करें। और दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे अगले किसी नए टॉपिक पे, नए वीडियो पे। तो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।